यूनिट वन पेज 40 अब यहाँ पर रिव्यू एक्सरसाइज आ गई है रिव्यू का मतलब होता है कि इस यूनिट में हमने जितनी चीज़ें पढ़ी हैं उसको एक बार रिवाइस कर लेते हैं राइट ता कोरेक्ट मिसिंग नंबर्स मिसिंग नंबर्स लिखेंगे 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 नेक्स्ट है 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93 थर्ड क्वेस्टन है 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 Write the numbers that come before and after the given number अब वो नंबर्स लिखने हैं जो दिये हुए नंबर्स से पहले और बाद में आते हैं और नंबर जो हमें दिया है वो 14 है 14 से पहले 13 आता है और 14 के बाद 15 आता है तो इस तरह होगा ये 13, 14, 15 60, 61, 62, 72, 73, 74, 96, 97, 98 Page 41 Write the number that comes between the given numbers जो नंबर दर्मियान में आता है वो लिखें 23, 24, 25, 43, 44, 45, 36, 37, 38, 98, 99, 100 Count backwards and write the correct numbers अब हमने backward count करना है यानि उल्टी गिंती पढ़नी है और ये हम स्टार्ट करेंगे यहां जहां 88 लिखा है राइट साइट पे यहां से 88, 87, 86, 85, 84, 83, 82 इसमें हम क्या करते हैं backward counting में एक नंबर कम करते जाते हैं 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90 Write the ordinal numbers for each animal हर जानिवर के लिए ordinal number लिखें ordinal numbers क्या होते हैं जो किसी भी चीज की position बताते हैं या तरतीब बताते हैं सबसे पहले अब हमने start जब करना है ते right side से देखना शुरू करेंगे यहां जो block है उसमें सबसे पहले snail बना हुए snail की position देखते हैं first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh seventh position पहर आजाएगा तो seventh लिखेंगे seven लिखे टीएचे आएगा नेक्स्ट यहांयां पर एक word बना हुँ ए फर्स्ट, second, third, fourth fifth position है इसकी five लिखे टी एच लिखेंगे फिफ्त बन जाएगा नेक्स्ट grasshopper है ग्रास ओपर 10 पॉजिशन पर है तो 10 लिखके टी-एच लिखेंगे ये 10 बन जाएगा बटरफलाइ 4 पॉजिशन पर है 4 और टी-एच आजएगा एंट 9 पॉजिशन पर है 9 लिखके टी-एच लिखेंगे तो 9 आजएगा मौत फिफ्थ पॉजिशन पर है फाइफ टी एच आजएगा कैटर पिलर थर्ड पॉजिशन पर है थ्री और आड़ी आजएगा अब आपने गोर करना है कि इसके साथ आड़ी क्यों आया है जब आप थर्ड के स्पैनिंग लिखते है टी एच आई आड़ी तो एड़ी तो वही आड़ी इस थरी के साथ लग जाता है तो थर्ड बन जाता है उसके बाद लेड़ी बर्ड है सेकंड पॉजिशन पर है सेकंड के साथ एड़ी क्यों आया है second के spanning होते है s e c o nd तो इसका nd जो है वो two के साथ लग जाता है इसलिए second के second को इस तरह लिखते हैं उसके बाद यहाँ bug है एक eighth position पर है eight लिखके th लिखेंगे इसी तरह जो b है वो first position पर है one लिखके st लिखेंगे st क्यों आया है क्योंके first के spanning होते है f i r s t right smaller than or greater than in the blanks काली जगा में smaller than या greater than लिखें 12 is smaller than 18 12 18 से छोटा है 99 is greater than 90 99 से बढ़ा है 40 is smaller than 41 40 41 से छोटा है 70 is greater than 60 70 साथ से बढ़ा है 23 is smaller than 32 23 32 से छोटा है 61 is smaller than 62 61 से छोटा है page 42 write the following numbers in ascending order इन्हें ascending order में लिखना है ascending order क्या होता है कि smallest number से start करना है हमने यानि सबसे छोटा number सबसे पहले इस तरह करते जाएंगे और end पे सबसे बड़ा number आजएगा 21, 22, 23, 24, 25 45, 46, 47, 48, 49 write the following numbers in descending order दिये हुए numbers को descending order में लिखें 66, 65, 64, 63, 62 descending order आपको पता है क्या होता है सबसे बड़ी value सबसे पहले आती है 87, 86, 85, 84, 83 count the objects, चीजों को गिने write the correct numbers and fill in the blanks सही number लिखें और खाली जगा को अपूर करें अब पहले जो block में cupcake बने हुए है वो 24 है दूसरे block में 20 है अब हमने 24 और 20 को compare करना है कि इन में कितना difference है 20 is dash less than 24 यानि 20, 24 से कितना छोटा है ये बताना है हमने अब 24 में से आप अगर 20 को cut कर दें तो 4 बच जाता है इसका मतलब है 20, 24 से 4 numbers छोटा है next हमारे पर 10, 10 pencils के 4 bundles है 4 bundles 10 pencils के हो तो 40 होता है इसी तरह next block में 4 bundles है और 9 pencils अलग हैं तो ये 49 बन जाएगा 1s place पे 9 आएगा और 10s place पे 4 आएगा क्योंके 10 pencils के 4 bundles है अब हमने देखना है 49 is dash more than 40 49, 40 से कितना बढ़ा है तो 9 pencils बाकी बच रही है 9 यहाँ आजएगा यानि 49, 40 से 9 number बढ़ा है read the instructions and write the correct number I am the smallest two digit number मैं सबसे छोटा दो digits वाला number हूँ I have zero ones and one ten मेरे पास zero ones है और one ten है तो इससे क्या बन जाएगा ten बनेगा tell me who I am मुझे बताएं मैं कौन हूँ इसका answer होगा ten I am the greatest two digit number मैं सबसे बढ़ा दो digits वाला number हूँ I have nine ones and nine tens मेरे nine ones हैं और nine tens हैं hundred comes after me so मेरे बाद आता है tell me who I am बताएं मैं कौन हूँ 99 अब देखें आप one's place आएगी और एक ten's place आएगी one's place पे भी nine आजेगा ten's place पे भी nine आजेगा तो 99 बनेगा कि भी झाएगी झेगी करते प handling झाएगी 5-5 तो NEW का यज फनेए